आदाब, Pal Pal News के PrimeTime में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। उन्नीस सौ बानवे से ये सिलसिला शुरू हुआ और अभी तक इसे सुलझाया नहीं गया है, क्योंकि उलझाने वाले कोई और नहीं, हिंदू पक्षकार की दलीलों से ये साफ तौर पर समझ आ रहा है कि केस को कौन उलझाने की कोशिश लगातार कर रहा है। तो वहीं मुस्लिम पक्षकार के वकीलों ने जब अपनी दलीलें देना शुरू की तो आज बीसवें दिन पर आकर के बहस रुकी और बीसवें दिन में आज मुस्लिम पक्षकारों की तरफ से चौथी दलील पेश की गई। सोलह दिन तक हिंदू पक्षकार के वकीलों ने अपनी दलीलों को जजेस के सामने रखा और सोलह दिन बड़े ही शांतिपूर्वक तरीके से बीते, ना ही हंगामा हुआ, ना ही किसी पर हमला हुआ और ना ही किसी को धमकी दी गई। सत्रहवीं दलील पर मुस्लिम पक्षकार का बोलने का नंबर आया और सत्रहवीं दलील पर राजीव धवन को धमकी मिलना शुरू हो गई कि आपको जान से मार देंगे अगर आपने ये केस की पैरवी की तो। जब राजीव धवन ने सुप्रीम कोर्ट में इसका मसला उठाया तो सुप्रीम कोर्ट सख्त हुआ और उनको कड़ी सुरक्षा देने की मांग की गई। और उसके बाद जब यहां भी इनकी दाल नहीं गली तो इकबाल अंसारी, जिन्होंने केस की पैरवी की और केस को आगे तक पहुंचाया, तो इकबाल अंसारी पर हमला हो जाता है। दूसरी दलील पर हमला होता है और पहली दलील पर हंगामा, तो दूसरी दलील पर धमकी, तीसरी दलील पर हमला हो जाता है और आज चौथी दलील पेश की गई। यूं तो आज बीस दिन बाबरी मस्जिद को लेकर के हो चुके हैं कोर्ट में बहस को। सोलह दिन तक दलीलें जब हिंदू पक्षकार के वकीलों द्वारा सुनी गई तो जब सबूत मांगे गए तो सबूत के तौर पर सिर्फ यही कहा जा रहा था कि सबूत जो है अठारह सौ बयासी में डकैत ले गए और वो हमारे पास नहीं है। जब ये पूछा गया कि जिस जगह बाबरी मस्जिद है क्या उधर ही राम लला का जन्म हुआ था, तो इन्होंने बोला कि इसका कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, पर हो सकता है कि वही हुआ हो। जब जजेस ने लगातार उनसे सबूत मांगे तो सोलह दिन तक वो वेद पुराण की बात करते रहे, संस्कृत में श्लोक सुनाते रहे, पुरानी तस्वीरों को दिखा करके ये बताने की कोशिश करते रहे कि बाबरी मस्जिद की जगह पर ही राम लला का विराजमान हुआ था।
इसी को लेकर के आज बीसवें दिन बहस चली और जब बहस शुरू हुई तो राजीव धवन से पूछा गया कि आप अपनी दलील शुरू कीजिए। तो राजीव धवन ने शुरू में कहा कि मैं अपनी दलीलें अठारह सौ पिचासी से शुरू करूं सबूतों के साथ या पंद्रह सौ अट्ठाईस से। ये सुन करके जजेस पूरी तरीके से हैरान थे और हिंदू पक्षकार के लोगों में एक हड़कंप समझ गया, क्योंकि सबूत तथ्य के आधार पर ही कोर्ट में बहस होती है और जो सबूत पेश किए जा रहे हैं वो ठोस माने जा रहे हैं मुस्लिम पक्षकार की तरफ से। तो लगातार इसी को देख करके कुछ संगठन बौखलाए हुए हैं, तो कभी धमकी तो कभी हमला। मैं पूरी मामले को बारीकी से आप लोगों के सामने रखूंगा। आज पहले जान लेते हैं कि बीसवें दिन पर क्या कुछ कोर्ट में घटा है। अयोध्या राम जन्मभूमि मामले में बीसवें दिन की सुनवाई के दौरान मुस्लिम पक्ष के वकील राजीव धवन ने बहस की शुरुआत की। राजीव धवन ने कहा कि निर्मोही अखाड़ा सत्रह सौ चौंतीस अस्तित्व का दावा कर रहा है। मैं कह सकता हूं कि निर्मोही अखाड़ा अठारह सौ पिचासी में बाहरी आंगन में था और वह वहां रहा है। धवन ने कहा कि राम चबूतरा बाहरी आंगन में है, जिसे राम जन्म स्थल के रूप में जाना जाता है और मस्जिद को विवादित स्थल माना जाता है। धवन ने निर्मोही अखाड़े के गवाहों के दर्ज बयानों पर बहस करते हुए महंत भास्कर दास के बयान का हवाला दिया और कहा कि उन्होंने माना कि मूर्तियों को विवादित ढांचे में रखा गया था। राजीव धवन ने के के नायर, गुरुदत्त सिंह, डी एम और सिटी मजिस्ट्रेट की उन्नीस सौ उनचास की तस्वीरें कोर्ट को दिखाई। राजीव धवन ने राजा राम पांडे और सत्यनारायण त्रिपाठी के बयानों में विरोधाभास के बारे में सुप्रीम कोर्ट को बताया। धवन ने कहा कि ऐसा लगता है कि कई गवाहों के बयानों को प्रभावित किया गया है। एक गवाह के बारे में धवन ने कहा कि उसने चौदह साल की उम्र में आर एस एस ज्वाइन किया था, बाद में आर एस एस और वी एच पी ने उसको सम्मानित भी किया। धवन ने एक गवाह के बारे में कहा कि गवाह ने दो सौ से अधिक मामलों में गवाही दी है और विश्वास करता है कि एक झूठ बोलने में कोई नुकसान नहीं है। राजीव धवन ने अपनी दलील में कहा कि मंदिर की जमीन जबरदस्ती छीनी गई। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि विरोधाभासों के बावजूद आप ये मान रहे हैं कि उन्होंने अपनी शैवियत के हिसाब से स्थापित कर लिया है। राजीव धवन ने कहा कि मैं उनको झूठा नहीं कह रहा हूं, लेकिन मैं ये समझना चाह रहा हूं कि वह खुद को शैवियत तो बता रहे हैं, लेकिन उनको नहीं मालूम कि कब से शैविट हैं। जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि अगर आप निर्मोही अखाड़े के अस्तित्व को मान रहे हैं तो उनके संपूर्ण साक्ष्य को स्वीकार किया जाएगा। राजीव धवन ने कहा कि कुछ कहते हैं कि सात सौ साल पहले, कुछ उससे भी पहले का मानते हैं। मैं निर्मोही अखाड़े के उपस्थित सन अठारह सौ पचपन से मानता हूं। अठारह सौ पचपन में महंत रघुबर दास ने मुकदमा दायर किया। हम बाईस तेईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास के बयान पर बात कर रहे हैं। धवन बोले, रामलला के अंतरंग सखा को सिर्फ पूजा का अधिकार, जमीन पर हक के दावे का अधिकार नहीं। जस्टिस नजीर ने धवन से पूछा कि कल तो आपने सह अस्तित्व की बात की थी, आज आप कुछ और बोल रहे हैं। धवन ने कहा कि मैं बदलाव नहीं, भूमि पर मालिकियत की बात कर रहा हूं। सेवा, उपासना और मालिकियत अलग अलग है। निर्मोही अखाड़े के मालिकियत के दावे को खारिज करते हुए धवन बोले कि इन्होंने इस संपदा के लिए बिलांग शब्द कहा, लेकिन इस बिलांग शब्द का मतलब मालिकाना हक कतई नहीं है। ये तो टर्म ऑफ आर्ट है, यानी वॉक कला और शब्दों का कलात्मक प्रयोग है। तो दोस्तों, आपने देखा कि बीसवें दिन पर दलील की शुरुआत हुई। तो दलील शुरू करने से पहले राजीव धवन को दलील शुरू करने के लिए कहा गया, तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी दलीलें और सबूत कहां से पेश करूं, अठारह सौ पिचासी से या पंद्रह सौ अट्ठाईस से। मेरे पास सारे दस्तावेज हैं और मैं उन्हीं दस्तावेज के आधार पर आपसे बात करूंगा। ये सुन करके हर कोई हैरान था। और जब हमने इसी सिलसिले में एडवोकेट फराह हाशमी से बात की तो उन्होंने कोर्ट के अंदर का माहौल हमें पहले दिन पर बताया कि पहले दिन हंगामा हुआ, तो दूसरे दिन का माहौल बताया कि जब जजेस के सामने मुस्लिम पक्षकार के लोगों ने पुराने दस्तावेज रखे तो लेंस से जजेस को उन वर्ड को पढ़ना पड़ रहा था जो वहां लिखे हुए थे, क्योंकि सौ साल से भी ज्यादा पुराने वहां पर दस्तावेज मुस्लिम पक्षकार के पास मौजूद हैं, जिसे पढ़ने में जजेस को काफी दिक्कत आ रही है, तो लेंस का इस्तेमाल किया जा रहा है। इस बीच हिंदू पक्षकार की तरफ से कभी हंगामा तो कभी होर्डिंग की जाती रही, पर जजेस ने सबको डांट करके शांत करा दिया कि आप कोर्ट में हैं, बाहर नहीं। आपकी जो आपसी लड़ाई है वो बाहर निकालें, कोर्ट के अंदर ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस तरीके की हियरिंग कोर्ट में बाबरी मस्जिद को लेकर के चल रही है। तो वही सवाल ये उठता है कि जब आपसे दलील और सबूत मांगे गए तो आपने सबूत ना तो पेश किए और दलील में जो आपने बताया उसके आधार पर जब आपकी दलील सोलहवें दिन पर खत्म हुई तो जब सत्रहवें दिन पर मुस्लिम पक्षकार की दलील पर हंगामा क्यों खड़ा किया और सत्रहवें दिन की दलील पर, अठारहवें दिन की दलील पर धमकी क्यों दी गई और उन्नीसवें दिन की दलील पर हंगामा और हमला क्यों किया गया और बीसवें दिन की दलील जब ठोस सबूतों के साथ रखी गई तो हैरान है हर कोई कि ये दलील और सबूत जो पेश कर रहे हैं उनमें कितनी सच्चाई है, ये कोर्ट तय करेगा और कोर्ट के हर फैसले पर हमारी नजर है, क्योंकि ये जो सरकार है वो सत्ता के नशे में पूरी तरीके से चूर है और वो ये दिखाने की कोशिश लगातार कर रही है कि जो दलीलें और सबूत पेश किए जाएंगे उसी के आधार पर हम सब कुछ सबके सामने रखेंगे। सुप्रीम कोर्ट बारीकी से इस केस पर बना हुआ है और सुप्रीम कोर्ट की इस खबर पर हमारी भी बारीकी से नजर बनी हुई है। तो मैं तमाम खबरों के साथ आपके साथ यूं ही हाजिर होता रहूंगा। और अब जो कोर्ट के अंदर की कार्रवाई हुई होगी आज के दिन, तो फराह हाशमी से जुड़ करके आज के दिन पर कोर्ट में क्या कुछ घटा इसकी जानकारी भी आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। और एक आप लोगों से अपील करना चाहूंगा कि अगर आपके आसपास में कोई भी घटना या कोई भी आपकी खबर हो जो आप हम लोगों के साथ साझा कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हमने अपना व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, उधर आकर के या ईमेल आईडी हमारे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहां अपनी खबरों को हमारे साथ साझा कीजिए। हम आपके नाम के साथ आपकी खबरों को प्रकाशित करेंगे, क्योंकि हम आपकी आवाज हैं और आपकी आवाज को कोई दबा नहीं सकता। शुक्रिया।